हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Digeplex सिरप के बारे में, जो कि इस सिरप का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा अपच, भूख न लगने की समस्या होती है। इसके अलावा भी डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी और भी समस्याओं में इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Digeplex सिरप के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पजों में इस्तेमाल किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Digeplex सिरप, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। यह शुगर फ्री में भी मिल जाता है, इसके साथ ही साथ इलायची फ्लेवर में भी मिल जाता है। यह सौ एम एल की पैकिंग होती है और यह सत्तर से अस्सी रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाता है। अब बात करते हैं Digeplex सिरप में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें दो तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है, जो कि पहला कॉम्बिनेशन पेप्सिन है और दूसरा कॉम्बिनेशन फंगल डाइस्टेस है। अब बात करते हैं इन दोनों कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, किस तरीके से यह काम करती है। तो फंगल डाइस्टेस जो कि एक तरीके का स्टार्च को डिग्रेडिंग एंजाइम है, जो कि स्टार्च को डाइजेशन करने में काफी मददगार होता है। इसके साथ ही साथ जो दूसरा कॉम्बिनेशन है पेप्सिन, जो कि एक तरीके का पेप्टाइड हाइड्रोलेज है, जो कि यह प्रोटीन को छोटे छोटे पेप्टाइड्स के ड्रॉपलेट्स में ब्रेक डाउन करने का काम करता है। यह दोनों ही कॉम्बिनेशन मिल करके कार्बोहाइड्रेट्स और स्टार्च को डाइजेशन को इफेक्टिव बनाने में मदद करती है। इसके साथ ही साथ इसका इस्तेमाल हाइपर एसिडिटी की समस्या होती है, पेट में क्रैम्प आ जाता है तो उनसे भी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा भूख न लगने की समस्या होती है, पेट में भारीपन रहता है, पेट भरा भरा सा महसूस होता है, पेट में अफरा बनने की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। इनके यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो इसे पाँच एम एल से दस एम एल खाना खाने से पहले आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ इसका डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। इसीलिए आप एक बार डॉक्टर या फार्मेसी से जरूर कंसल्ट करें, उसके बाद इसके बाद डोज का कंफर्मेशन करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगा। बात करें इस दवा का क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, वॉमिटिंग होना, सर में दर्द होना, हाथ पैरों से बहुत ज़्यादा पसीना आना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है अगर आपको यह कॉम्बिनेशन सूट नहीं करता है तो। नहीं तो यह बहुत ही रेयर केस होता है, इसका साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। बात करें किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, या आपको किसी भी प्रकार का कोई क्रिटिकल कंडीशन में कोई medicine कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की सलाह और रेख देख के बाद इस्तेमाल करें। किसी के बताए जाने पर आप इसे बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। तो यही था Digeplex सिरप और फंगल डाइस्टेस पेप्सिन के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.